नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nitin ghule और सामने आप देख रहे हैं kia seltos का जीटी लाइन वेरिएंट। अब ये जो है डीजल इंजन के साथ में है और यहाँ पे अपने को ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाता है, एडास वाले फीचर्स भी आ गए हैं और भाई फीचर्स की लिस्ट इस वेरिएंट में बहुत लंबी होने वाली है, तो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है वीडियो। तो वीडियो में बने रहिए एंड तक और चैनल में जो फर्स्ट टाइम आए हैं फटाफट से Subscribe बटन प्रेस करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो स्टार्ट करेंगे इसके प्राइसिंग से, उसके बाद वॉक अराउंड देखेंगे तो वन बाय वन अपन सारी डिटेल्स देखते हैं। तो सबसे पहले इसकी प्राइसिंग की अपन बात कर लेते हैं। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये उन्नीस लाख संतानवे हज़ार में आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये लगभग तेईस लाख इकतालीस हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है बालाघाट सिटी मध्य प्रदेश की है और इस वक्त अपन है kia Balaghat शोरूम में। तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, कॉल करके आप विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अब इसका वॉक अराउंड। सबसे पहले जो फ्रंट प्रोफाइल है वो देखिए, तो जो रोड प्रेजेंस आता है भाई अपनी kia seltos का वो भी काफ़ी तगड़ा अपने को मिल जाता है। ओवरऑल विड्थ की अगर बात करें तो यहाँ पे 1800 एम एम की ओवरऑल विड्थ अपने को मिल जाती है। सेंटर में अपने को kia का लोगो मिल जाता है। और भाई प्रीमियमनेस तो भाई देखिए फ्रंट प्रोफाइल में कितना बढ़िया क्रोम का यूज़ किया हुआ है। टाइगर नोज ग्रिल अपने को मिल जाती है, साथ में 360 डिग्री कैमरा भी यहाँ पे अपने को मिल जाता है। नीचे जो रडार है वो देखिए वो भी मिल जाता है और स्किड प्लेट भी अपने को मिल जाती है। अब फ्रंट प्रोफाइल में देखिए ग्रिल भी काफ़ी ब्रॉड हो गई है, जो इसका जो रोड प्रेजेंस है ना उसको काफ़ी बढ़िया बना रही है। अब हेडलैम्प्स के अगर सेटअप की बात करें तो देखिए यहाँ पे पूरा एलईडी सेटअप अपने को मिलने वाला है, साथ में यहाँ पे अपने को डीआरएल्स मिल जाते हैं, नीचे अपने को टर्न सिग्नल्स मिल जाते हैं जो कि अब हो गए हैं फ्लोटिंग स्टाइल में, ज़बरदस्त लगते हैं। नीचे साइड अपने को फ्रंट पार्किंग सेंसर्स और उसके नीचे अपने को यहाँ पे फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं जो कि एलईडी है। तो भाई डिटेलिंग काफ़ी बढ़िया अपने को मिल जाती है। अब फ्रंट प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को यहाँ पे मिल जाते हैं। तो लुक्स तो चारों ही साइड से seltos के काफ़ी ज़बरदस्त लगते हैं। अब साइड प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे क्लैडिंग भी बहुत बढ़िया मिल जाती है, साथ में यहाँ पे जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो मिल जाता है अपने को 190 एम एम का। अब व्हील्स यार काफ़ी बड़े बड़े दिख रहे हैं। तो अगर सेक्शन की बात करें तो वो अपने को मिल जाते हैं कितने, two fifteen fifty five R eighteen, eighteen inch के यहाँ पे डायमंड कट एलॉय व्हील्स अपने को मिल रहे हैं। फ्रंट एंड रियर दोनों में अपने को डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं विथ ब्रेक असिस्ट, तो ज़बरदस्त यहाँ पे अपने को ब्रेकिंग भी मिलने वाली है। अब ओ आर वी एम की अगर बात करें तो बॉडी कलर्ड मिल रहे हैं, साथ में टर्न सिग्नल्स दिए हुए हैं और नीचे अपने को एक कैमरा मिल जाता है, मतलब चारों ही साइड कैमरे मिलने वाले हैं। और ये जो ओ आर वी एम है इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और फोल्डेबल दोनों ऑप्शन मिल जाता है। ऊपर अपने को रूफ रेल्स भी मिल जाते हैं, साथ में पैनोरामिक सनरूफ भी मिल जाता है और ग्लास एरिया भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है और साथ में क्रोम लाइन अपने को मिल जाती है। डोर हैंडल्स की बात करें तो यहाँ पे अपने को क्रोम मिल जाता है, साथ में कीलेस एंट्री का ऑप्शन भी यहाँ पे मिलने वाला है। अब साइड प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो देखिए ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं, तो काफ़ी बढ़िया यार लुक्स मिलते हैं अपने को kia seltos में। अब आपको कैसी लगती है आप भी Comment करके मुझे ज़रूर बताइएगा। अब डायमेंशंस की अगर बात करें kia seltos की तो ओवरऑल लेंथ अपने को तिरालीस सौ पैंसठ एम एम की मिल जाती है।
विड्थ की बात करें तो वो मैंने आपको बता दिया। व्हील बेस की बात करें तो 2610 mm का यहाँ पे अपने को व्हील बेस मिल जाता है। अंदर का स्पेस भी अपन चेक करने वाले हैं, तो बने रहिए वीडियो में। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 190 mm का यहाँ पे अपने को ग्राउंड क्लियरेंस भी मिल जाता है। अब रियर प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही जाते हैं तो ऊपर अपने को शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। इंटीग्रेटेड स्पॉइलर में ही यहाँ पे अपने को हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है। Rear defogger, wiper, camera, camera कहाँ गया, ये रहा। तो भाई फीचर्स तो सारे के सारे मिलने वाले हैं क्योंकि जी टी लाइन वेरिएंट है। देख रहे हो ना भाई, seltos की बैजिंग भी अपने को इस साइड मिल जाती है, kia का बड़ा सा लोगो मिल जाता है। अब टेल लैम्प्स के सेटअप की अगर बात करें तो पूरा कनेक्टेड यहाँ पे टेल लैम्प्स मिल जाता है। फ्लोटिंग स्टाइल में अपने को यहाँ पे भी टर्न सिग्नल मिलने वाले हैं। ब्रेक लैम्प्स और रिवर्स पार्किंग लैंप अपने को नीचे साइड मिल जाता है और रिफ्लेक्टर्स भी यहाँ मिल जाते हैं। नीचे अपने को चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स और नीचे अपने को उसके मिल जाती है इसकी स्किड प्लेट। तो रियर प्रोफाइल काफ़ी बढ़िया लग रही है इसकी। अब यहाँ पे बूट स्पेस की बात करें तो रिक्वेस्ट सेंसर अपने को मिल जाता है। तो ये मिल गया अपने को रिक्वेस्ट सेंसर, एक अपने को यहाँ पे मिल जाता है कैमरा और दो लाइट। अब पार्सल ट्रे भी मिल रहा है, भाई टॉप मॉडल है, फीचर्स तो ऐसे मिल नहीं थे। तो चलिए यहाँ पे अब इंटीरियर में देखें तो भाई बूट स्पेस भी काफ़ी बढ़िया मिल रहा है। चार सौ सैंतालीस लीटर का यहाँ पे अपने को बूट स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे फ्लैट भी मिलता है बूट स्पेस, जिससे जो प्रीमियमनेस है ना उसका भी ध्यान रखा है kia ने। अब इस साइड अपने को सबवूफर मिल रहा है और इस साइड अपने को बूट लाइट मिल जाती है, तो बहुत बढ़िया स्पेस मिल जाता है। और यहाँ पे मिल जाता है अपने को स्पेयर व्हील। तो ये नॉर्मल स्टील रिम दिया हुआ है, तो स्पेस तो यार काफ़ी बढ़िया मिल रहा है बूट में अपने को। ऊपर अपने को क्लैडिंग मिल जाती है और यहाँ से इसको कर देते हैं बंद। तो ये हो गया। तो रियर प्रोफाइल में सारी चीज़ें कंप्लीट होती है। अब साइड प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे फ्यूल फिलर कैप अपने को मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 50 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। माइलेज की बात करें तो भाई यहाँ पे अपने को जो डीजल इंजन है ना, ऑटोमेटिक में 90 से 20 के एम का माइलेज भी निकाल देता है। तो काफ़ी बढ़िया माइलेज भी परफॉर्म करने वाली है अपनी kia seltos. तो अब चलते हैं इसके इंटीरियर में और देखते हैं वहाँ पे क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं, क्योंकि ज़बरदस्त फीचर्स आपका वेट कर रहे हैं जो कि इंटीरियर में। उससे पहले चाहिए अपने को चाबी, तो ऐसी कुछ चाबी अपने को मिल जाती है, वो भी काफ़ी प्रीमियम है। फंक्शंस की बात करें तो लॉक अनलॉक होल्ड करने में अपनी कार स्टार्ट भी हो जाती है और होल्ड करने में अपना जो बूट है ना वो अनलॉक हो जाएगा। अब यहाँ पे जो अपने को रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है उसको अपन जैसे क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे अपने जो ओ आर वी एम है वो फोल्ड हो गए हैं और एक और बार प्रेस करने में अनफोल्ड भी हो जाते हैं। तो ये भी फीचर मिल जाता है। अब सबसे पहले डोर पैनल देख लेते हैं। तो यहाँ पे ये बिल्कुल सॉफ्ट टच मिल जाता है पूरा का पूरा। डुअल टोन में अपने को मिल रहा है, बोस की ब्रांडिंग मिल जाती है, बिल्कुल बोस के यहाँ पे स्पीकर्स मिलने वाले हैं। तो भाई टॉप एंड वेरिएंट है तो प्रीमियमनेस तो बहुत ज़बरदस्त यहाँ मिलने वाली है। अब चारों पावर विंडो के बटन डोर को लॉक करने के लिए और यहाँ पे ओ आर वी एम को एडजस्ट और फोल्ड करने के लिए बटन मिल जाता है। अब नीचे बॉटल होल्डर मिल जाता है अपने को। अब सीट्स की अगर बात करें तो पूरी यहाँ पे लेदर अपहोल्स्ट्री मिल रही है, साथ में पावर एडजस्टमेंट का ऑप्शन भी मिल जाता है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में यहाँ पे जी टी लाइन की बैजिंग भी मिल जाती है। तो अब चलते हैं अंदर और देखते हैं अंदर क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो भाई लुक तो बड़ा ज़बरदस्त है अंदर का। तो स्टार्ट करते हैं स्टेयरिंग व्हील से। उससे पहले जो नए भाई लोग जुड़े ना भाई सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दो, बिल्कुल कंजूसी कर रहे हो आप आजकल तो दबा दो सब्सक्राइब बटन। डी कट शेप में अपने को स्टेयरिंग व्हील मिल जाता है और लेदर रैप स्टेयरिंग व्हील अपने को मिल जाता है। क्वालिटी यार बड़ी ज़बरदस्त यहाँ मिल जाती है। जी टी लाइन की बैजिंग अपने को मिल जाती है। सेंटर में kia का लोगो मिल जाता है। स्टेयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी यहाँ मिल रहे हैं। लेफ्ट साइड में इंफोटेनमेंट सिस्टम के और टेलीफोनिक के और राइट साइड में यहाँ पे अपने को क्लस्टर के और क्रूज कंट्रोल और साथ में यहाँ पे जो एडास वाले फीचर्स है ना उसके भी बटन मिल जाते हैं। अब इसकी अगर एडजस्टमेंट की बात करें तो टिल्ट और टेलीस्कोपिक क्या बात है, दोनों मिल जाता है यहाँ पे। और यहाँ पे राइट साइड में अगर देखें तो स्टार्ट स्टॉप का बटन, ट्रैक्शन कंट्रोल और यहाँ पे आइडियल स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है। और यहाँ पे हेडलाइट लेवल करने के लिए स्विच। नीचे देखिए पेडल्स भी काफ़ी स्पोर्टी अपने को मिल जाते हैं और यहाँ पे एक डेड पेडल भी मिल जाता है। तो अब स्टार्ट कर लेते हैं क्लस्टर को। तो ये दबाया मैंने बटन, तो ऐसा कुछ वेलकम करता है अपना इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। अब यहाँ पे दो दो स्क्रीन अपने को मिल जाती है और आप ऊपर से देखेंगे ना तो ड्राइवर साइड इसका जो एंगल है ना वो किया हुआ है, तो देखने में काफ़ी ईजी होने वाला है। अब 10.25 इंच की यहाँ पे अपने को दो स्क्रीन मिल जाती है। अब क्लस्टर की बात कर लेते हैं सबसे पहले, तो लेफ्ट साइड में अपने को टैकोमीटर मिल जाता है। यहाँ पे अपने को जो नोटिफिकेशन है ना वो भी दिखाते रहता है। बाकी यहाँ पे टैकोमीटर मिल जाता है। अब इन्फॉर्मेशन देखिए कितनी सारी मिल रही है अपने को। यहाँ पे फ्यूल गेज और इस साइड अपने को ओडोमीटर मिल जाता है। इंस्टेंट फ्यूल इकोनॉमी यहाँ पे अपने को दिखते रहेगी। अब देखिए इसको अपन जैसे क्लिक करते हैं तो देखिए आगे टैकोमीटर, एक और बार क्लिक करते हैं तो ड्राइव इन्फॉर्मेशन, नीचे अपन स्क्रॉल करेंगे तो सेंसरी फ्यूलिंग, एक्यूमुलेटेड इन्फो, एक और बार क्लिक करने में यहाँ पे टी पी एम एस भी दिखा रहा है। और टी पी एम एस में देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, नीचे अगर अपन स्क्रॉल करेंगे तो यूरिया लेवल भी दिखा देता है। तो काफ़ी इन्फॉर्मेशन अपने को मिलने वाली है। साथ में भाई यहाँ पे पैडल शिफ्टर्स भी अपने को मिलने वाले हैं क्योंकि ऑटोमेटिक वेरिएंट है। अब लेफ्ट साइड में अपने को वाइपर के कंट्रोल्स और राइट साइड में हेडलैम्प्स के कंट्रोल मिल जाते हैं और ये अपने को ऑटोमेटिक मिलने वाले हैं। अब दोनों ही फीचर अपने को ऑटोमेटिक मिल रहे हैं, मतलब रेन सेंसिंग वाइपर भी मिल रहे हैं, साथ में ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स भी अपने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पे इंफोटेनमेंट सिस्टम की अगर बात करें तो 10.25 इंच की यहाँ पे अपने को टच स्क्रीन मिल जाती है। और रिस्पॉन्स की बात करें तो भाई ज़बरदस्त यहाँ पे रिस्पॉन्स मिल जाता है और साथ में एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले कनेक्टिविटी मिल रही है। इन बिल्ट एयर प्योरीफायर भी यहाँ अपने को मिल जाता है। नीचे एसी वेंट अपने को मिल जाते हैं, हैजार्ड का बटन, और उसके नीचे dual zone automatic climate control अपने को मिल जाता है। और नीचे साइड अगर देखें तो यहाँ पे वायरलेस चार्जर अपने को दिख रहा है, तो ये देखिए यहाँ पे मिल रहा है। और यहाँ थोड़ा स्पेस मिल जाता है और 12 वोल्ट का पावर सॉकेट के साथ में यहाँ पे यूएसबी कनेक्टिविटी और एक टाइप सी का चार्जिंग सॉकेट भी मिल जाता है, इल्यूमिनेटेड भी है ये। तो यहाँ पे अब पीछे साइड अपन आते हैं तो क्या मिलता है अपने को, ड्राइव और ट्रैक्शन का बटन मिल जाता है। अब सिंगल बटन से अपन दो काम कर सकते हैं। अब देखिए इसको मैं रोटेट करता हूँ तो यहाँ पे इको, नॉर्मल और स्पोर्ट्स ये तीन हो गए। और टैप करने में स्नो, मड और सैंड ये तीन मोड मिल जाते हैं। तो भाई एक ही बटन दो दो काम कर रहा है। सिक्स स्पीड का ऑटोमेटिक गियर बॉक्स अपने को मिल जाता है। साइड में देखिए यहाँ पे क्या मिल जाता है, वेंटिलेटेड सीट का ऑप्शन मिल जाता है। व्यू मतलब यहाँ पे कैमरे जो है ना ऑन हो जाएंगे और फ्रंट पार्किंग सेंसर बंद करने के लिए अपने को बटन मिल जाता है। अब देखिए यहाँ पे जो रिवर्स कैमरा उसकी क्वालिटी देख लेते हैं।
तो ये देखिए, तो भाई क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। और ये देखिए जो एंगल है ना अपन यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो बाकी सेंसर भी हैं और अपने को 360 डिग्री कैमरा भी मिल जाता है। तो काफ़ी क्लियर व्यू अपने को यहाँ मिलने वाला है। तो इसको अपन कर देते हैं पार्किंग में। पीछे इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक मिल जाता है ऑटो होल्ड फीचर के साथ में, और यहाँ पे अपने को शटर मिल जाता है, तो अंदर अपने को हिडन स्पेस भी मिल जाता है। यहाँ पे थोड़ा स्पेस मिल जाता है और डेडिकेटेड आर्मरेस्ट भी यहाँ मिल जाता है। अंदर देखिए तो इतना कुछ अपने को स्पेस मिल जाता है। अब ये देखिए पूरा यहाँ पे जो है ना सॉफ्ट टच मिल जाता है, यहाँ से सॉफ्ट टच है, यहाँ पे अपने को सॉफ्ट टच मिल जाता है। बाकी ये हार्ड प्लास्टिक अपने को मिल जाता है, ऊपर साइड हार्ड प्लास्टिक है, यहाँ पे सॉफ्ट टच मिल जाता है। ग्लव बॉक्स में इतना कुछ साइज़ मिल जाता है और पैनारोमिक सनरूफ भी अपने को यहाँ मिल जाता है, काफ़ी बढ़िया साइज़ यहाँ पे मिलता है। और ऊपर साइड अगर देखिए तो यहाँ पे टिकट होल्डर मिल जाता है, सेंटर में ऑटो डिमिंग आयर भी हम अपने को मिल जाता है। यहाँ पे सनग्लास होल्डर दिया हुआ है, कैबिन लाइट मिल जाती है जो कि एलईडी मिलने वाली है अपने को, तो बिल्कुल। और इस साइड अगर देखें तो वैनिटी मिरर मिल जाता है। तो काफ़ी बढ़िया फीचर्स अपने को यहाँ मिल रहे हैं। अब सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो सिक्स एयरबैग का सेटअप किया हुआ है, A B S, E B D, brake assist और इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल जैसे तमाम सेफ्टी फीचर्स भी यहाँ अपने को मिल जाते हैं। तो फीचर्स काफ़ी बढ़िया यहाँ पे अपने को मिलने वाले हैं। तो सीट को अपन करते हैं एडजस्ट और चलते हैं रियर सीट में और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या-क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो ये हो गई है बिल्कुल एडजस्ट। तो अब चलते हैं इसको बंद करके रियर सीट में। अब रियर डोर पैनल की बात करें तो यहाँ पे अपने को पावर विंडो का बटन मिल जाता है, सॉफ्ट टच यहाँ पे भी अपने को मिल रहा है, साथ में यहाँ पे अपने को सनशेड मिल जाता है। तो भाई रियर सीट में अपने को दोनों साइड सनशेड मिलने वाला है। नीचे स्पीकर का ग्रिल मिल जाता है जिसमें बोस की ब्रांडिंग है और यहाँ पे अपने को जो बॉटल होल्डर है ना वो भी मिल जाता है। अब सीट्स की बात करें तो पूरा लेदर अपहोल्स्ट्री है, देखिए काफ़ी प्रीमियम लगता है। साथ में सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट और यहाँ पे डेडिकेटेड आर्मरेस्ट मिल जाता है। तीनों के तीनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट अपने को मिल जाते हैं। अब बैठ के अपन जो स्पेस है ना वो चेक कर लेते हैं। तो ये अपन आ गए अभी रियर सीट में। तो यार मेरी जो हाइट है ना फाइव नाइन है, सीट अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट और लेग रूम देखिए काफ़ी बढ़िया मुझे लेग रूम मिल रहा है। अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो वो भी काफ़ी बढ़िया मिल रहा है, मतलब स्पेस और कंफर्ट तो काफ़ी बढ़िया है अपने को मिल जाता है। अब देखिए यहाँ पे जो इनबिल्ट प्योरीफायर है ना उसका यहाँ पे अपने को डिस्प्ले मिल जाता है। नीचे रियर एसी वेंट मिल जाते हैं और यहाँ पे दो चार्जिंग सॉकेट मिल जाते हैं अपने को टाइप सी के। हम्प की बात करें तो एकदम माइनर सा मिल जाता है। सीट काफ़ी बढ़िया, तीन पैसेंजर यहाँ ईजिली बैठ के ट्रैवल कर सकते हैं। भाई सनरूफ का साइज़ देखिए ज़बरदस्त, यहाँ पे अपने को सनरूफ मिल जाता है। इस साइड अपने को रीडिंग लैम्प मिल जाता है और इस साइड भी मिल जाता है हुक के साथ में, और ये जो है बिल्कुल एलईडी मिलने वाला है अपने को। तो रियर सीट में स्पेस काफ़ी बढ़िया अपने को मिल जाता है। अब चलते हैं इसके इंजन बे की तरफ और बाकी बातें अपन वहाँ पे करेंगे। जो सीट बेल्ट मिलते हैं ना वो भी अपने को मिल जाते हैं एडजस्टेबल। तो ये हो गया फोकस, तो ये है। तो चलिए अब चलते हैं इंजन बे की तरफ।
तो उसको ओपन करने के लिए ये देखिए, इसको अपन जैसे पुल करेंगे तो इंजन पे ओपन हो जाएगा। तो ये है kia seltos का 1.5 लीटर का four cylinder turbocharge diesel engine. अब ये जो है CRDI इंजन है और यहाँ पे जो पावर और परफॉर्मेंस है ना वो काफ़ी तगड़ी अपने को मिलने वाली है। पावर की बात करें तो 114 bhp के साथ में यहाँ पे 250 एनएम का टॉर्क अपने को मिल जाता है। तो इतने पावर के साथ में अपने को 90 से 20 के एमपीएल का माइलेज भी मिल जाता है। तो ये था अपने पास kia seltos का GT line variant diesel engine के साथ में था और यहाँ पे अपन ने ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखा। भाई काफ़ी बढ़िया यहाँ पे फीचर्स अपने को मिल जाते हैं। तो मुझे लगता है सारे जो डाउट्स थे आपके क्लियर हो गए होंगे। अब कुछ रह गया होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, उसका जो आंसर है मैं जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूँगा। अब इसकी जो प्राइसिंग है वो मैं आपको एक और बार बता देता हूँ। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये अपने को उन्नीस लाख संतानवे हज़ार में आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो लगभग तेईस लाख इकतालीस हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है बालाघाट सिटी मध्य प्रदेश की है। कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैंने दे दिए तो आप कॉल करके आप बाकी सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो वीडियो में रखते हैं इतना ही। कैसी लगी है कार प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।